हेलो गाइस कैसे हैं आप सभी वेलकम बैक टू माय चैनल गौजियस कल जीटू आप लोग अच्छे होंगे तो आज की वीडियो मैं आपके साथ यह हैर ओयल शेयर करूंगी यह ही न हैर ओयल है जिसे हम महंधी भी बोलते हैं यह हैर ओयल आपके स्केल्प के बिलड सर्कुलेशन को बढ़ाएगा जिससे आपको बालों की हैर ग्रोध भी होगी और जड़ना भी बंद हो जाएंगे इसके लावा यह आपके डैन्रफ को भी कम कर देगा और बालों को नरिश भी करेगा आपके बालों को सॉफ्टर शाइन बनाने में हेल्प करेगा इस हैर ओल को बनाना बहुत ही ईजी है तो चली मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ यहाँ पर मेरे पास फ्रेश हेना पतिया है आपको इनको धूलेना है मैंने इनको अच्छे से धूल लिया है ताकि इनमें जितनी भी धूल वगएरा होती है व इसमें आपको इसा भी ऑयल डाल सकती है जैसे कि मैंने निघिल कोको इनको इस कर सकते हैं यहाँ पर मैंने एक शमच को कोकोनाट वयल को मिकसर जार में डाल दिया जिससे कि हमारा जो पेस्ट है और बी अच्छे से पिस जाएगा आप कोकोनाट ओल की जगा सरसो का तेल या आप ओल भी यूज कर सकते हैं एक बार और ग्राइंड करने के बाद हमारा पेस्ट इस तरह से दिखाई देगा हमने दो बाउल ही ना पत्तियों को जार में डाला था जो बिसने के वादे की बाउल रह गया और 100 ml मैंने कोकोनट ओल का यूज किया है इस हैरोल को बनाने के दुझे ने को रख दिया अब इस पती ले मैं को कोकोनट डॉल डाल दूंगी जो मैंने फन्ट inल लिया हुआ है उसको मैं पूर्र कप पूर इस पतीले में डाल दूंगी और आपको जो है ओल को बिल्कुल गैम नहीं करना है आपको थंड़े Tax को डाल देना है त्यूम को ज आपको जो है गैस को बिल्कुल लो फ्लेम पे ही रखना है साथी साथ आपको ऑईल को इस्पून की हेल्प से अच्छे से हिलाते जाना है ताकि आपका जो पेस्ट है वो तरी में नीचे चे पकना जाए आप देख सकते हमारा जो हैर ओल है बनके तयार हो गया आपको इस हैर ओल को ठंडा होनी देना है फिर इसके बाद जो है आपको एक स्टेडर की हेल्प से इसको छान लेना है आप देख पा रहे होंगे जो हमारा होईल है वो ग्रीन हो गया इसका मतलब है कि जो हिना के जो गु हो जाएगा और यह कि हैर की सारी प्रॉबलम को सॉल्व करने में हैरोप करेगा और अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर देना अपने फ्रेंड्स और एमिली को शेयर में इसके अलावा अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो चलिए मिलती हूँ मेरी अगली वीडियो में तब तक के लिए लव यू और टेक केर और बाई बाई